हरे कृष्णा मैं हूँ जोत्साचार डॉक्टर विंतर पाथी आप देख रहे हैं लख गुरु कारक्रम में आपका बहुत बहुत स्वागत है आज हम आपसे बात करेंगे मिथों राश के जातकों के बारे में कि जो मिथों राश के जातक है उनके लिए आज का दिन कैसा रहने वाला है आज आपकी प्रगती होगी या पदुनती होगी आस्थालांतर होगा या जहां है वहीं आपकी पदुनत हो सकती है और आज आपको विदेश यात्रा का क्या यूग बन रहा है माली हालत आपकी कैसी रहेगी यह सारी बाते आज हम आपको बताने वाले हैं और आपके लिए सुभंक क्या होगा सुभरंग क्या होगा आपको क्या सौधानिया बरतनी है क्या उबाय बरतना है यह सारी बाते आज हम आपको बताने वाले हैं जैदि आपको मेरा कारक्रम पसंद आ रहा था वीडियो को share करें like करें और आपको जोती से संबंधित अगर कोई भी जिक्यासा है आपके मन में प्रश्ण है अपने बारे में जानना चाहते हैं तो आप क्या करें कि इन बॉक्स में जाएं अपना नाम लिखें अपना जन्तिति जन्मस्थान और जन्मसमय लिख करके भेज़ें ताकि हम आपके प्रश्णों का उतर दे सकें अब आईए हम बात करते हैं मिथों राश्य के जातकों के बारे में जो जो मिथों राश्य के जातक हैं उनके लिए आज का दिन बहुत ही बड़ी है आज आपका कालखंड आपके लिए काफी बात पूंड है आज आपकी धन-धन किस् प्रतिक्षित होते हुए दिख रहा है तो भविश्य में जो भी प्लान करेंगे उसमें भी सफलता मिलेगी और बरतमान में किया गया प्लान भी आपको सफलता दिलाएगा माली हलत आपके अच्छी होगी रोग और सत्रू परास्त होंगे सरकार साज आपको लाफ मिलेगा वि दिख रही है माली हालत आपके अच्छी होगी सफलता मिलेगा घर इत्यादी बनवा सकते हैं भूमी भवन खरिदने का भी योग बन रहा है जदी आप सेयर से ट्रेडिंग में अगर नैत रहता प्लान कर रहे हैं तो उसमें भी आज़ापको आसाती सफलता मिलते हुए दूर देश की आत्रा से मन थोड़ा उदिग्न हो सकता है अकारण मन में असुरक्षा की भावना डिवलप हो सकती है भाई बहनों का सुख मिलेगा परिवारिक दाइतों को पूर करते हुए दिख रहे हैं सारी जो भी दाइतों पूर होने की प्रबल योग बन रहा है घर मे ने मेहमान के आने से मन प्रकुलित रहेगा ने तरह के कारे कर सकते हैं इसकी प्रबल संभावना बन रही है दूर देश की आत्रा का भी योग बन रहा है और आज आपको ने तरह के कारे भी कर सकते हैं विदेश कमन से मन प्रसंद रहेगा और जदी सरकार में कोई ने तरह क के कार या नए प्लान कर रहे हैं तो सरकार में आज आपकी काफी महत्तों बढ़ेगा और सरकार से लाब मिलते हुए दिख रहा है और ध्यान रखना के दुरुत गत की गाड़ी नहीं चलानी है नए मेहमान के आगमन से भी मन प्रफुलित रहेगा ज़िद घर में कोई बुज दिल के बजाए धिमाग से नेड़े लेना आपके लिए अच्छा रहेगा आज आपको उपाय क्या करना है उपाय करना है कि गावसाला में जाके गायको हरा-चारा खिलावें और भगवान विश्नुजी की अराधना करना आपके लिए अच्छा रहेगा ओम गंगड़पते नमाइस मंत्रका भी जब करते हैं तापके लिए शुब राएगा आपके लिए शुब रंग है तेन और शुब रंग है हरा हरे क्रिश्न